नमस्कार, मैं हूं Home Cook Ruma और मैं करती हूं आपका स्वागत Dear food में। आज हम बनाने वाले हैं पनीर चीज़ नगेट। जो नगेट आप पैकेट वाले खाते हैं या फिर आप बाहर जाकर खाते हैं, ये उससे कई ज़्यादा हेल्दी और टेस्टी होने वाला है। उम्मीद है आपको पसंद आएगी। Now join me, will cook together.
इसे बनाने के लिए हम ले रहे हैं यहाँ पे ब्राउन ब्रेड। थोड़ा सा हेल्दी बनाने की कोशिश करेंगे। एक ब्रेड से एक नगेट बन जाएगा, तो उस हिसाब से क्वांटिटी रख लीजिए। इसके बाद हमने इसे फ्लैट करना है, तो आप किसी बेलन की हेल्प से इसे फ्लैट कर लीजिए और इसके एजेस निकालने हैं। तो या तो पहले आप एजेस निकाल लीजिए और फिर फ्लैट कर लीजिए, या फिर फ्लैट कर लीजिए और फिर इसके एजेस निकाल लीजिए। इस तरह से एजेस को निकाल देंगे और इसको बिल्कुल पेपर के जैसा फ्लैट तैयार कर लेंगे। और इसी तरह से हमने सारे ब्रेड के साथ करना है। तो इस तरह से सारे ब्रेड रेडी है, इसे रखते हैं। इसके बाद हम लेंगे पनीर और इसको हमने कट करना है। और हमें ध्यान रखना है कि इसकी लंबाई चौड़ाई उतनी ही हो कि वो ब्रेड के अंदर अच्छे से फिट हो जाए, तो उसे ध्यान में रखते हुए हमने इसे कट कर लेना है। तो आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से हम रेडी कर लेंगे। अब हमने इसे मैरिनेट करना है, तो मैं यहाँ पे इस्तेमाल कर रही हूँ एक चम्मच तंदूरी पनीर मसाला। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप कोई भी घर का नॉर्मल मसाला इस्तेमाल कर सकते हैं। स्वाद के लिए नमक और आधा चम्मच दही लिया है और इसे अच्छी तरह से हम मिला लेंगे। और इसमें इसे हमने एक बिल्कुल गाढ़ा सा पेस्ट बनाकर बना मिलाया है। अब इसे हल्का सा इसे हमने पैन में ठंडा होने देंगे ताकि ये बिल्कुल अच्छी तरह से पनीर के साथ चिपक जाए। 10 से 15 मिनट हो गए हैं और ये फ्राई करने के लिए रेडी है। पैन को गर्म करेंगे, मीडियम फ्लेम पर रखेंगे। रिफाइंड ऑयल डाली हूँ और उसके बाद हमने इसमें पनीर को डालना है और फटाफट फ्राई करके निकालना है। हमें इसे ज़्यादा कुक नहीं करना है, बस चारों तरफ से हमें इसे, अ, मसालों को पकाना है और निकाल लेना है। तो इस तरह से ये रेडी है। इसके बाद हमारा ब्रेड भी पहले से रेडी है और यहाँ पर मैं ले रही हूँ एक चम्मच गेहूं का आटा। इसमें मैं थोड़ा सा हल्दी डाल रही हूँ और थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्च, ये रंग के लिए मैंने डाला है। स्वाद के लिए नमक डालेंगे, थोड़ा सा पानी डालकर एक घोल तैयार करेंगे, ना ही बहुत पतला और ना ही बहुत गाढ़ा। इस तरह से रेडी है। अब हमने यहाँ पर चीज़ स्लाइस का इस्तेमाल करना है, तो आप चाहे तो पूरा का पूरा एक चीज़ स्लाइस एक, अ, नगेट के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन मैं 1/3 कर रही हूँ, मतलब एक चीज़ स्लाइस में मैं 3 नगेट्स, अ, बनाऊंगी। इसके बाद इस तरह से हमने इसे फोल्ड करना है और एक ग्लू की तरह हमने इसे इसमें लगाना है और अच्छी तरह से चिपका देना है। ये बहुत ही आसानी से हो जाएगा। आप हल्का हल्का हाथों से इसे प्रेस करेंगे तो आप देखेंगे कि ये बहुत अच्छी तरह से उसमें चिपक गया है। और इस तरह से आप दोनों तरफ से भी, अ, इसे लगा लेंगे और इस तरह से रेडी कर लेंगे। आप देख सकते हैं ये बनकर तैयार है। और इसी तरह से हमने बाकी सारे ब्रेड के साथ भी करना है। तो ये देखिए ये रेडी हो चुका है।
फ्राई करने से पहले हमें एक इसके ऊपर हल्की सी कोटिंग करनी है। तो हम थोड़ा-थोड़ा इसे लेंगे आटे के घोल को और इसके ऊपर लगाएंगे। बहुत ज़्यादा नहीं लगाना है, बहुत हल्का-हल्का लगाना है और एक साथ सबको लगा के भी नहीं रखना है। आप थोड़ा जितना फ्राई करना है उतना जल्दी से लगा लीजिए, फ्राई कर लीजिए और फिर बाकी के बाद में करिए। पैन को गर्म करें मीडियम फ्लेम पर और इसके ऊपर हमने इसे फ्राई करना है मीडियम फ्लेम पर। ऑलरेडी सारी चीज़ें कुक्ड है तो हमें ज़्यादा कुछ नहीं करना है, बस ऊपर का लेयर जो है वो थोड़ा क्रिस्पी हो जाए और ब्राउन हो जाए, बस इसे हमने निकाल लेना है। तो आप देख सकते हैं ये रेडी है और इसी तरह से सारे नगेट्स को हमने फ्राई कर लेना है। और आप देख सकते हैं ये कितना क्रिस्पी, चीज़ी और जूसी बना है। इसे आप सर्व करिए हरी चटनी के साथ, बहुत ही अच्छा लगता है। हेल्दी भी है क्योंकि इसमें बिल्कुल भी मैदा नहीं है। आप इसे एंजॉय करिए अपनी फैमिली के साथ, बच्चों के साथ, बहुत ही अच्छा लगेगा आपको। और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा वीडियो अच्छी लगी तो please like, share and subscribe. और मैं मिलती हूँ आपसे अगले वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। Till then keep eating and take care.